StudyIQ IAS, अब तैयारी हुई अफोर्डेबल।
नमस्कार दोस्तों, जैसे कि आपने देखा होगा भारत के अंदर जो सेंट्रल बैंक है उसको रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया कहा जाता है। उसी प्रकार से यूएस के अंदर जो सेंट्रल बैंक है उसको फेडरल रिजर्व कहते हैं और शॉर्ट में इसको यूएस फेड के नाम से जानते हैं। तो हुआ क्या है कि यूएस फेड ने अमेरिका के अंदर वहाँ का जो इंटरेस्ट रेट है, जैसे हमारे देश के अंदर आप, अ, रेपो रेट सुनते होंगे, पॉलिसी रेट जिसको कहा जाता है, तो यूएस के अंदर जो रेट है वो बढ़ा दिया है और पिछले 28 वर्षों में सबसे ज़्यादा rate hike किया गया है, जिसका डायरेक्ट असर आपको भारत के मार्केट में देखने को मिलेगा। जैसे ये खबर आई थिंक शायद परसों रात को जब ये खबर आई उसके बाद से देखिए उस यहाँ पर जो मार्केट है उसमें काफ़ी बड़ी गिरावट हुई है। ऑल्दो यहाँ पर ये एक्सपेक्टेड था कि हाई rate hike किए जाएंगे, वो सब कुछ मैं आपसे चर्चा करूंगा, लेकिन यहाँ पर जो सरप्राइजिंगली इतना बड़ा रेट, rate hike किया गया है उसकी वजह से थोड़ा सा पैनिक हो गया है, डर का माहौल हो गया है, वही मैं आपको बताने की कोशिश करूंगा। चलिए आगे बढ़ते हैं, लेकिन उसके पहले ध्यान रखना है आपको कि अगर आप UPSC की तैयारी कर रहे हैं, कोर्सेज को लेना चाहते हैं, तो आपके लिए एक पास बहुत अच्छा मौका है, क्योंकि अब जितने भी सब्जेक्ट्स आपको पढ़ाए जाएंगे हमारे कोर्स के अंदर वो सब कुछ लाइव होगा। हमारे एजुकेटर्स के द्वारा हर एक सब्जेक्ट को लाइव पढ़ाया जाएगा। अब मैं यहाँ पर जो इकोनॉमी वाला पार्ट है उसको मैं खुद कवर करूंगा, जो सबसे कोर वाला पार्ट है उस वो मेरे द्वारा कवर किया जाएगा। इसके अलावा यहाँ पर आपको 900 प्लस आवर्स ऑफ टीचिंग और जो क्लासरूम वाली फीलिंग होती है वो सब कुछ मिलेगी सिर्फ 18,500 में। जस्ट इमेजिन, इतना ज़्यादा अफोर्डेबल बना दिया गया इस पूरे कोर्स को। लिमिटेड सीट्स है, यहाँ पर इनॉग्रल ऑफर है, तो उसका फायदा उठाने के लिए आप हमारे ऐप और वेबसाइट पर जाइए और कोड इस्तेमाल करिए अंकित लाइव, उससे आपको मिल जाएगा। साथ ही साथ अगर आप एमसीक्यूज अटेम्प्ट करना चाहते हैं तो मेरे इंस्टा पेज पर जा सकते हैं, वहां पर स्टोरीज में जितने भी एमसीक्यूज हैं उसको आप अटेम्प्ट कर पाएंगे। चलिए शुरुआत करते हैं और सबसे पहले देखते हैं एग्जैक्टली हुआ क्या। देखिए फिफ्टींथ ऑफ जून को अमेरिका के अंदर वेडनेसडे को यूएस की जो फेडरल रिजर्व है उन्होंने interest rate hike कर दिया। और आपको पता है हमारे देश में भी क्या होता है, हर दो महीने पर जो बाई मंथली मॉनेटरी पॉलिसी आती है उसके अंदर हम क्या देखते हैं कि रेपो रेट कितना हुआ। रेपो रेट जैसे भी लास्ट टाइम यहाँ पर जो आरबीआई है उन्होंने फिफ्टी बेसिस पॉइंट बढ़ा दिया था और हमारे देश के अंदर रेपो रेट हो गया है फोर पॉइंट नाइन परसेंट। अब देखो क्या होता है कि हमारे देश में क्योंकि inflation ऑलरेडी हाई रहता है, ग्रोथ का पर्सपेक्टिव रहता है, तो आपको रेपो रेट फोर परसेंट, फाइव परसेंट, six percent ऐसे देखने को मिलेगा। यूएस के अंदर जो रेपो रेट, वहां का जो रेट है वो अगर आप देखिए तो वो आपका ऑलरेडी पैंडेमिक के समय तो लगभग जीरो आप कह सकते हो, जीरो पॉइंट टू फाइव परसेंट, मतलब आप फ्री में बोरो कर सकते हो पैसा, ऐसा था इस प्रकार से। लेकिन अब क्या है, क्योंकि inflation का आंकड़ा इतना ज्यादा आया है, inflation का आंकड़ा यूं समझिए तो 1981 के बाद से करीब 40 वर्ष के बाद से हाईएस्ट पर पहुंच गया यूएस के अंदर, और उसको काबू करना जरूरी है। तो जिस तरह से हमारे देश के अंदर inflation को काबू करने के लिए आरबीआई रेट्स को बढ़ा रही है, उसी प्रकार से अमेरिका के अंदर भी इसको बढ़ाया जा रहा है। लेकिन प्रॉब्लम इसमें क्या है कि 1994 के बाद से अगर आप देखिए 28 वर्षों में यहां पर सबसे ज्यादा rate hike किया गया है, मतलब कि जो रफ्तार है बढ़ाने का और जो इंक्रीज है वो बढ़ाया गया। कितना बढ़ाया गया? 0.75%। जस्ट इमेजिन, मतलब कि वहां पर जो रेट था वो 1% था करीब, इसको डायरेक्टली 1.75% ले जाया गया है। इसका सिंपल अर्थ यही हुआ कि अगर आप पैसा बोरो करोगे अमेरिका के अंदर, वो बोरो करना मुश्किल हो जाएगा, थोड़ा सा महंगा पड़ जाएगा, और आप बोरो कम करोगे तो एक प्रकार से डिमांड कम होगी और ओवरऑल जो इकोनॉमी के अंदर inflation है उसको कंट्रोल करने की बात कही जा रही है। इनफैक्ट मैं आपको बताऊं तो यहां पर जो फोरकास्ट ये लगाया गया है कि इस साल के एंड तक जो रेट है अमेरिका के अंदर वो 3.4% तक पहुंच सकता है। जस्ट इमेजिन 3.4%, जो कि बहुत ज्यादा होता है अगर आप प्रेजेंट कॉन्टेक्स्ट से देखिए, क्योंकि इसका डायरेक्ट असर ग्रोथ के ऊपर आएगा और यूएस के अंदर ग्रोथ पर अगर कोई दिक्कत हुआ तो उसका असर आपको पूरे विश्व की इकोनॉमी पर देखने को मिलेगा। तो इसका सिग्निफिकेंस क्या है? देखिए, सिग्निफिकेंस यही है कि यहां पर ऑलरेडी मार्केट ने सोच तो लिया था कि फेडरल रिजर्व रेट को बढ़ाएगा, लेकिन जिस तरीके से बढ़ाएगा, जिस स्पीड से बढ़ाएगा, ये नहीं सोचा गया था। और इसीलिए यहां पर काफी ज्यादा चिंता हो रही है कि क्या जो सेंट्रल बैंक है अमेरिका की वो तेजी से और ज्यादा रेट को हाइक करने वाली है। एक्चुअली मैं आपको एक और कॉन्टेक्स्ट बताता हूं। inflation को लेकर अमेरिका के अंदर बहुत चिंता हो रही है और वहां पर जो लोग हैं इसकी चर्चा कर रहे हैं। तो पॉलिटिकल पर्सपेक्टिव से आप देखो तो जो बाइडन के लिए अच्छा नहीं है, क्योंकि नवंबर के नवंबर में मिड टर्म इलेक्शन होना है। अमेरिका के अंदर आप देखोगे तो हर दो साल में इलेक्शन होते हैं, हर दो दो साल में इलेक्शन आपको देखने को मिलता है। तो चार साल, जब दो दो साल के बाद जब फोर्थ ईयर आता है तो उस समय तो प्रेसिडेंशियल इलेक्शन हो जाता है, तो उसी के साथ साथ जो बाकी राज्य के इलेक्शन है और बहुत सारी चीजें होती हैं, तो हर दो दो साल पर वहां पर आपको इलेक्शन देखने को मिलता है। जैसे राज्यसभा हो गया यहाँ पर भारत के अंदर, वैसे ही वहां पर जो सेनेट होता है वहां पे भी आपको दो साल के बाद रिटायर होते हैं कुछ कुछ, मतलब वहां पे भी छह साल का पूरा होता है लेकिन दो दो साल बाद रिटायर होते रहते हैं। तो वो सब इलेक्शन कंडक्ट कराए जाते हैं। तो यहाँ पर जो बाइडन को चिंता हो रहा है कि नवंबर में कहीं वो इलेक्शन हार ना जाए inflation की वजह से। तो ये ये सारी चीज़ों के तहत यहाँ पर एक प्रकार से प्रेशर बनाने की आप कह लो या फिर एक संकेत दिया जा रहा है जो बाइडन की तरफ से, हमें रेट को हाइक करना चाहिए। और वेडनेसडे को जब जर्मी पॉवेल, जैसे हमारे देश के अंदर शक्तिकांत दास गवर्नर है, वैसे ही वहां के जो यूएस फेड के गवर्नर हैं, चेयरमैन हैं, उनको जर्मी पॉवेल कहा जाता है। तो पॉवेल जो है उन्होंने जब यहाँ पर अनाउंसमेंट किया इसके बाद बारे में, तो उन्होंने बेसिकली यही बताया कि rate hike करने के जो जो आसार हैं वो और ज़्यादा दिखते हैं। मतलब उन्होंने डायरेक्टली ये कह दिया कि rate hike हो सकता है, हम कंफर्टेबल पोजीशन पर हैं और ग्रोथ में ऐसा कोई रुकावट नहीं आएगी, क्योंकि यूजुअली वही होता है, अगर आप rate hike कर रहे हो तो इसका डायरेक्टली इंडिकेशन यही है कि हमारे ग्रोथ के ऊपर इंपैक्ट आएगा, क्योंकि आप बोरो नहीं करने दे रहे हो, बोरोइंग महंगी हो जा रही है तो लोग बोरो नहीं करेंगे और डिमांड कम करेंगे और ग्रोथ पर इंपैक्ट आएगा। लेकिन मैं आपको बता दूं, भले ही जर्मी पॉवेल ने बोला हो कि ग्रोथ के ऊपर इंपैक्ट नहीं आएगा, लेकिन जहां तक जो प्रोजेक्शन लगाए गए हैं, पहले बोला जा रहा था अमेरिका के अंदर 2.7% की ग्रोथ होगी 2022 में, लेकिन अब प्रोजेक्शन लगाया जा रहा है कि सिर्फ 1.7% की बढ़ोतरी होगी। तो इमेजिन करिए अगर स्लो डाउन आएगा अमेरिका के अंदर, ग्रोथ पर इंपैक्ट आएगा, तो इसका डायरेक्ट असर ग्लोबल मार्केट में देखने को मिलेगा। तो ये जो नया प्रोजेक्शन बेसिकली हुआ है इसका डायरेक्ट असर यही होगा कि कोविड के समय जिस प्रकार से एक्सपेंशनरी मॉनेटरी पॉलिसी अपनाई गई थी ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लिक्विडिटी कराई जाए मार्केट के अंदर, कोविड आउटब्रेक हुआ था, उसको देखते हुए आप कह सकते हो वापस से उसमें रिवर्सल देखने को मिल रहा है। अब ये जो एक्सपेंशनरी मॉनेटरी पॉलिसी है वो, वो नहीं हो रही है, यहाँ पर कॉन्ट्रैक्शनरी हो रही है। ये जो कीवर्ड्स जो मैं इस्तेमाल कर रहा हूँ इन सबके ऊपर ध्यान दीजिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट है आपके एग्जाम पर्सपेक्टिव से। और स्पेशली याद रखिएगा कि कोविड के समय यहाँ पर बॉन्ड बाइंग प्रोग्राम चलाया गया था। बॉन्ड बाइंग में क्या होता है कि मार्केट से जो सेंट्रल बैंक है वो बॉन्ड को परचेस करती है, बॉन्ड को परचेस करती है मतलब लिक्विडिटी रिलीज करती है, जो पैसा है उसको मार्केट में रिलीज करती है। तो अब वापस से रिवर्सल हो रहा है यहाँ पर, राइट, कि ये जो बॉन्ड बाइंग प्रोग्राम है इसको स्टॉप किया जा रहा है कि अब लिक्विडिटी मार्केट में ना होने दिया जाए ताकि inflation को कंट्रोल में रखा जाए। अब ये जो सिग्नल है फेड की तरफ से ये इंपॉर्टेंट क्यों है, मतलब कि फेडरल रिजर्व, अमेरिका का फेडरल रिजर्व जब भी ये स्टेप लेता है तो ये हमारे लिए और विश्व के लिए क्यों इंपॉर्टेंट होता है। इसका सिंपल अर्थ यही है कि जिस तरह से हमारे यहाँ पर मॉनेटरी पॉलिसी को अपनाया जाता है वैसे यूएस के अंदर भी फेड के द्वारा मॉनेटरी पॉलिसी अपनाई जाती है और मॉनेटरी पॉलिसी डायरेक्टली इंपैक्ट करता है एम्प्लॉयमेंट और inflation को। कैसे करता है? यहाँ पर inflation को जब आप कंट्रोल में करोगे तो यहाँ पर एक प्रकार से जो एम्प्लॉयमेंट है उसकी समस्या आ सकती है, मतलब रिवर्सल चलता है एक प्रकार से, क्योंकि एम्प्लॉयमेंट किससे रिलेटेड है, it is directly related to growth. Growth अच्छा होगा तो एम्प्लॉयमेंट भी अच्छी होगी, ग्रोथ डाउन होगा तो एम्प्लॉयमेंट भी गिरेगा। तो अगर आप inflation को कंट्रोल करने के लिए रेपो रेट बढ़ाओगे तो यहां पर ग्रोथ में कमी आ सकती है, जिसकी वजह से एम्प्लॉयमेंट कम होगा। आ रहा है समझ में? फिलिप्स कर्व के बारे में अगर आपने सुना हो, कुछ वैसा ही रिलेशन आपको देखने को मिलता है। तो कहने का बेसिक अर्थ यह है कि अगर यूएस की फेडरल रिजर्व यहां पर कॉन्ट्रैक्शनरी मॉनेटरी पॉलिसी अपनाती है, रेट को हाई करती है, तो इसको देखते हुए विश्व की बाकी जो इकोनॉमीज हैं, चाहे भारत हो, बैंक ऑफ इंग्लैंड हो गया, कोई भी हो गया, central bank, European central bank, ये लोग भी रेट को हाइक करने लगते हैं। आप देख सकते हो बैंक ऑफ इंग्लैंड भी एक्सपेक्टेड है कि यहाँ पर एक और रेट बढ़ाएगा, करीब वन परसेंट से ऊपर किया जा सकता है। 2009 के बाद से सबसे ज़्यादा रेट आपको बैंक ऑफ इंग्लैंड में देखने को मिलेगा। ऑस्ट्रेलिया, ब्राजील, कनाडा, इन्होंने भी रेट को जो है हाई किया है। यूरोपियन सेंट्रल बैंक भी जल्दी इसको कर सकता है। और जहां तक भारत की बात है, भारत में आपने ऑलरेडी देख लिया कितने तेजी से अचानक से अभी पिछले महीने ही यहां पर एक सडन मूव किया गया आरबीआई के द्वारा और यहां पर 40 बेसिस पॉइंट को बढ़ाया गया था, 4% से 4.4% किया गया। और अभी जो मॉनेटरी पॉलिसी हुई है इसमें फर्दर 0.5% बढ़ा दिया गया और टोटल हमारा रेपो रेट हो गया है 4.9%। अब ये भारत के लिए झटका क्यों है? देखो थोड़ा सा मैं आपको बताता हूं। अब क्या होता है कि मान लो अमेरिका के अंदर 0.25% सिर्फ कॉस्ट था, बोरोइंग अगर आप करोगे तो 0.25% ही कॉस्ट है, और भारत के अंदर कॉस्ट कितना था, करीब रेपो रेट करीब 4% ले लो, ठीक है। तो यहां पर आपको बड़ा डिफरेंस देखने को मिलेगा। तो पहले क्या होता था कि जब भी यहां पर रेपो रेट, वहां का जो रेट है कम होता था अमेरिका के अंदर, तो वहां से जो इन्वेस्टर्स हैं, चाहे फॉरेन पोर्टफोलियो इन्वेस्टर्स हो गए, वहां से बोरो कर लेते थे अमेरिका से और वो डॉलर को ले आते थे भारत के अंदर। भारत के अंदर आकर यहां का जो डेट मार्केट है, जो बॉन्ड मार्केट है, उसके अंदर वो निवेश करते थे और बॉन्ड मार्केट में निवेश करके उसका जो डिफरेंस है वो ये कमाते थे यहां पर। लेकिन अब ऑब्वियसली क्या होगा कि जब यहां पर rate hike हो रहा है तो जाहिर सी बात है कि ये जो दोनों के अंदर जो डिफरेंस है वो नैरो होता जा रहा है। तो अब वापस से क्या करेंगे, भारत से वो डॉलर बाहर जाने लगेगा और जब भी भारत से डॉलर बाहर जाएगा तो उसका डायरेक्ट असर आपको हमारे रुपी के ऊपर देखने को मिलेगा। और आपने देखा होगा कि जो रुपी है वो अपने लोएस्ट पॉइंट पर आ गया है, मतलब इतना तेजी से डेप्रिशिएट हुआ है कि 78 रुपीज पर डॉलर ये क्रॉस कर चुका है और उसी के हिसाब से अब देखने को मिल रहा है। तो ये एक बड़ा झटका है भारत के लिए, भारत की इकोनॉमी के लिए। और यहां पर अगर मैं तीन मेन इंपैक्ट की बात कहूं जो कि भारत के ऊपर हो सकता है, एक तो यह है कि जो, जो करेंसी कैरी ट्रेड होता था उसमें अब लेस अट्रैक्टिव हो जाएगा भारत। अभी तक क्या था कि बहुत सारा पैसा आता रहता था, जाता रहता था, फिर आता रहता था, क्योंकि रेट सस्ता था, ठीक है। अब यहां पर रेट क्योंकि नैरो हो गया है तो यहां पर एक प्रकार से जो ट्रेड है, जो करेंसी ट्रेड है, उसमें आपको एक बड़ा इंपैक्ट आते हुए देखने को मिलेगा। दूसरा इंपैक्ट मैं आपको बताता हूं, देखिए यहां पर जब भी rate hike का सिग्नल किया जाता है फेड के द्वारा, इसका असर मैंने आपको बताया यूएस की ग्रोथ के ऊपर होगा। तो यूएस का ग्रोथ अगर इंपैक्ट करेगा, और स्पेशली अभी चाइना अगर आप देखोगे वो ऑलरेडी कोविड इंपैक्ट से गुजर रहा है, रियल इस्टेट क्राइसिस देखने को मिल रहा है, तो ओवरऑल पूरे विश्व की जो अर्थव्यवस्था है वो अच्छी कंडीशन में नहीं दिख रही है और जाहिर सी बात है उसकी वजह से भारत के ऊपर भी ग्रोथ का असर पड़ेगा और हमारे यहाँ पर जी एम्प्लॉयमेंट और ये सारी चीज़ों की प्रॉब्लम होगी। तो ये थोड़ी सी चिंता की बात है, ये इंपैक्ट हो सकता है। तीसरा जो है वो यही मैंने आपको बता रहा था कि higher return in US debt market. अब क्या है, यूएस के अंदर रेट बढ़ रहा है, मतलब अब भारत में कोई क्यों निवेश करेगा जब, क्योंकि यूएस एक सेफ मार्केट बोला जाता है ना, तो लोग यूएस के अंदर निवेश करने लगे क्योंकि वहां पर रेट बढ़ रहा है और रेट बढ़ रहा है मतलब उनको यहां पर रिटर्न मिल रहा है, तो लोग अपना इन्वेस्टमेंट यूएस की तरफ शिफ्ट कर देंगे और अगेन भारत में प्रॉब्लम आ सकती है। तो ये इसलिए भारत के पर्सपेक्टिव से एक बड़ा झटका है। इसीलिए बार बार कहा जा रहा था कि यूएस के अंदर फेड ने अगर rate hike किया है तो भारत क्यों चिंतित हो रहा है। आई होप कि ये जो सवाल का जवाब है आपको मिल गया होगा। जाने से पहले एक इंटरेस्टिंग क्वेश्चन आपके लिए, क्या बता सकते हो inflation rate on consumer price index increases if, जो कंज्यूमर प्राइस इंडेक्स का inflation है वो इंक्रीज होता है कब, ये आपको बताना है इन चार कंडीशन में से। इसका राइट आंसर आपको पता ही है, मेरे इंस्टाग्राम पर तो मिलेगा ही, वहां पर अगर आप नहीं हो कोई बात नहीं, टेलीग्राम से भी ले सकते हैं इसका सही उत्तर। मैं कई सारे जो एमसीक्यूज हैं वो यहाँ पर स्टोरीज में डालता रहता हूँ। बाकी अगर आपको पीडीएफ चाहिए तो टेलीग्राम पर आइए, अलग अलग सोशल मीडिया पर आप जुड़ पाओगे। और जैसा मैंने बताया UPSC की तैयारी कर रहे हैं, कोर्स लेना चाहते हैं, अब मेरे द्वारा इकोनॉमी भी पढ़ाया जा रहा है, तो use this code Ankit live हमारे ऐप और वेबसाइट पर, वहां पर आप इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। आई होप कि वीडियो आपको पसंद आया होगा। मिलता हूँ आपसे next time, till then thank you very much, see you soon.
StudyIQ IAS, अब तैयारी हुई अफोर्डेबल।